देखो समुंद्र के बीचो बीच लहरों के कारण पैलेट ट्रांसफर के दोरान कैसे समुंद्र में ही गिर जाते हैं लेकिन जरा सोचो क्या होगा जब आइकन ओफ दसी जो दुनिया का सबसे बड़ा जहाजों में से एक कल आता है उसका जब पैलेट ट्रांसफर होता है तो उसके लिए सबसे पहले एक पैलेट का छोटा गाड़ी आता है और फिर पैलेट को कई बोडी गार्ड और सीड़ी के दोबारा राम से उतारा जाता है